Good morning students, आज हम पढ़ेंगे chapter 6 in teasers, जो की class 6th का chapter है, exercise कौन सी? 6.1, तो उसमें हमारा 6.1 का first sum है जो, write opposites of the following, opposite का मतलब आपको सबको पता ही है, क्या होता है? उल्टा, मतलब की opposite, तो हमारा बास increase का मतलब क्या होता है? decrease, तो increase in weight को हम क्या बोलेंगे? decrease in weight, 30 km north, north का opposite क्या होता है? south, तो क्या हो जाएगा? 30 km south, east का मतलब होगा west, तो 80 meter east का answer क्या होगा? 80 meter west, loss of rupees 700, तो loss का मैंने यहां गलती से लिख दे हैं, यहां पर आएगा profit, profit of rupees 700, और 100 meter above sea level, तो above है, तो above की जगह क्या जाएगा? below, तो decrease का, sorry, increase का decrease, north, south, east, west, loss, profit, और above, below, यह था हमारा first question कि हमने only इनके opposite सी लिखने थे, जो आप करते आ रहे हो, जो आपको पता भी हैं, next हमने करना है, represent the following numbers are, as integers with appropriate sign, हमने इनके integers लगाने हैं, और उनके आगे हमने sign लगाने हैं, plus का या minus का, तो अब सबसे पहले हमने यह देखना है, an aeroplane is flying at a height 2000 meters, सबसे पहले height कितनी दिए, 2000 meters, कितनी above, तो above का मतलब होता है, उपर, उपर का मतलब plus, तो हमारा answer क्या जाएगा plus 2000, above हो गया, plus मतलब की, जो above का मतलब होता है, plus 2000 meters, ठीक है, next आगे हमारा air submarine, वो यह कह रहे है, यह first question में दोबार अबताती हूं, कि एक aeroplane है, जो मतलब की, उपर, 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 2000 meters, तो उपर का मतलब, above का मतलब क्या होता है, प्लस होता है, वो उपर जा रहे है, next 800 meter below the sea level, अब वो depth हो गई, कितनी below हो गई, कितनी 800 meter, तो यह क्या हो जाएगा, minus 800 meter, deposit of rupees 200 meter, sorry, 200 rupees, तो कितने deposit करवाने है, deposit का मतलब क्या होगा, plus, तो यह क्या होगा, 200, plus हो गई, plus 200, withdrawal of rupees 700, जब हमने पैसे निकलवाने होता है, तो क्या होता है, हमारे account में से, माइनस होते है, तो क्या हो गई, minus का 700, okay, I hope कि this is clear to you, next to third question है हमारा, represent the following numbers, ओना number line, हमने number line के उपर, numbers show करने है, तो हमारी number line, आपको शायद नहीं पता होगी, क्यूंकि आप अभी 6th class में नहीं आए, हमारी number line, 0 से start उपती है, आपने सबसे पहले एक line खीचनी है, उसके बा points होंगे, वो होगे, minus के, तो यह हमने counting कर देनी है, numbers डाल देनी है, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, minus 1, minus 2, minus 3, minus 4, minus 5, जो minus के होंगे वो इधर, जो plus के होंगे वो इधर, तो हमने क्या करने है, plus 5, तो यह plus वाले points है हमारे पास, तो हमारा plus 5 कहा है, 1, 2, 3, 4, 5, तो हमारा यह plus 5 है, हमने यह इधर वाले हमारे, comunque minus के हूँगे, इधर वाले हमारे plus के हूँगे。 काउंट्ग देने, इस साइड भी और इस अट ही, left साइड भी, right साइड भी. अब हमारeken, from minus 10 के है रहा है ? ain'the minus 10 किदर आएगा ? इस साइड आ जाएगा तो इन्स female सो हो गय हमारे minus 10 , हमारा plus eight . तो बारा से वही first question की तरह 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 plus के कुछ लगा लिए, कुछ minus के लगा लिए तो 8 कहां पर हमारा present कर रही present कर रहे हैं यहां पर, तो यह हमारा क्या होगा 8, as it is fourth sum minus 1 show करना है, तो 0, 1, 2, 3 minus 1, minus 2, minus 3 तो यह क्यों होगा हमारा a point कहां पर आगया यहां पर, अब हमने अगला question करना है, minus 6 as it is minus 6 भी ऐसी होगा 0, 1, 2, 3, 4, minus 1, minus 2, minus 3, minus 4, minus 6, minus 7 तो 6 हमारा कहां present हो रहा है यह हमारा a, okay तो I hope कि this is clear to you next question पर हम चलते हैं fourth sum adjustment figure is a vertical number line represent in teasers, observe it and locate the following points हमारे पास यह number line दी हुई है कुछ हमारे पास points नीचे हैं और कुछ हमारे पास points उपर हैं तो हमारे पास जो number line है एक number line हमारे पास इस type की बनती है अगर हम इसको ऐसे बनाती है तो यह वाले integersers हमारे plus के होते हैं इधर वाले integersers हमारे minus के होते हैं और यह हमारी counting कहा जा रही है, minus पे, minus 1, minus 2, minus 3, minus 4, minus 5, minus 6, minus 7, up to minus 11. तो अब हमने questions के ही आपसे इसके answer देने है, तो if point D is plus 8, then which point is minus 8? अगर वो कह रहा है कि अगर जो point D जो है, वो plus का 8 है, तो which point minus 8? तो minus 8 point वाला कौन सा है? तो देखो, अब plus 8 वाला तो D है, ओके, तो अब हमने minus 8 देखना है, minus 8 कहां पे है, minus 8 के सामने क्या है? F, तो हम इसका answer करेंगे point F, next है, is point Z is a negative integer, और अब positive integer, हमने G point देखना है, और उसको बताना है कि वो एक negative integer है या positive integer है, तो हम सबसे पहले देखेंगे G कहां पे है, G के सामने क्या है, minus 6, तो क्या है, minus का हो गया, तो क्या हो गया, यह negative integer, next है हमारा right integer for point B and E, तो हमने मतलब कि point B और E के points के number बताने है, अब B point का है हमारा यह है, तो B के सामने क्या है, 4, तो B is equal to क्या हो गया, plus 4, और E का पे है, यह रहा, तो E के सामने हमारा क्या हो गया, minus 10, तो E is equal to minus 10, next है हमारा which point marked on this number line has the least value, हमने सबसे छोटी value शो करनी है, और उसका point बताना है, हमारे पास सबसे छोटी value कैसे आएगी, जो हमारे पास plus की values होती है, वो सारी बड़ी होती है, और जो negative है, आज तक आपने यह देखा होगा, कि हमने मालोव 1 से लेकर 10 तक counting की, तो क्या होता है, हमारे पास 10 तक क्या होगा, नंबर सबसे बड़ा कौन सा होगा, मैं आगर आपसे पूछूँ, कि इसमें मालोव 1 to 10 तक counting में सबसे बड़ा नंबर कौन सा है, greater कौन सा है, 10, बट जो negative integers होते हैं, उसमें हमारा सबसे बड़ा नंबर क्या होता है, 1 to 10 में minus 1, minus 2 उससे छोटा, minus 3 उससे छोटा, minus 4 उससे छोटा, 10 जो होगा, जो minus 10 होगा, वो सबसे छोटा होगा, मतलब की negative integers में उल्टा होता है, इसका opposite होता है, कि अगर हमारा, मथनला कि 10 सबसे बड़ा है, बट, जो negative quantity होगी, जो negative integers होगे, उसमें मतलब कि हमारा जो minus 1 होगा, वो सबसे बड़ा होगा, तो अब वो कह रहा है कि हमने सबसे छोटी value देखनी है तो छोटी value क्या है हमारी minus 10 है ओके तो point कुन से है उस पर e तो answer क्या जाएगा point e यहाँ पर आप point भी लगा देना ओके next हमारा था arrange all the points in decreasing order of value हमने decreasing order पर जाना है तो सबसे पहले decreasing order होता क्या है आपने descending ascending question किये थे last year तो ascending क्या होता था हमारा हम पहले मतलब कि छोटा कर छोटे से बड़े पर जाते थे पहले छोटा फिर उससे बड़ा फिर उससे बड़ा at least सबसे बड़ा last में हम आग तक पहुंच जाते थे इसमें हमने decreasing order of value करना है तो सबसे पहले हम बड़ा करेंगे फिर उससे छोटा फिर उससे छोटा फिर उससे छोटा फिर सबसे छोटा तो इस तरह से हम decreasing value पर चले जाएंगे सबसे पहले हम D से start करेंगे तो D C B A O H G F E इस तरह से हम points show कर देंगे okay next question पे हम चलते हैं फिफ्ट भी, following is the list of temperature of five places in India on a particular day of the year. तो हमारे पास कुछ क्या दियो में, places दियो में है, siyachin, shimla, ahamdabad, Delhi, shrinagar. और temperature के आइन के 10 degree celsius below 0 degree celsius, above next 2 degree celsius below 0 degree celsius, next 30 degree celsius above 0 degree celsius, 20 degree celsius above 0 degree celsius, 5 degree celsius below 0 degree celsius. first question, write the temperature of these places in the form of integers in the blank column. तो हमारे मतलब की सबसे पहला क्या है, कि इनको हमने blank column में, हमारे बस book में ऐसे show किया है इसको, इस tribe से, okay, तो हमने मतलब की blank column को पहले मतलब की clear complete करना है, तो 10 degree celsius below 0 degree celsius, मैंने आपको below का मतलब बताई दिया, हम पढ़ चुके हैं कि below का मतलब क्या होता है, below का मतलब minus होता है, तो क्या आएगा minus 10 degree celsius, next आएगा हमारा, below फिर से आगया, 2 degree celsius, तो क्या होगा minus 2 degree celsius, 30 degree celsius above, तो above का मतलब क्या होगा, plus, तो 30 degree celsius, क्या किसका आगया, plus का, 20 degree celsius above 0 degree celsius, तो ये भी क्या जाएगा plus 20 degree celsius, और 5 degree celsius below 0 degree celsius, तो इसमें क्या जाएगा below है, तो minus 5 degree celsius, next हम पढ़ते हैं, following the number line representing the temperature in degree celsius, plot the name of the city against the temperature, हमने मतलब कि इनके जो temperature हैं, इनके मतलब ही हमने places के नाम बताने हैं, तो हमने सबसे पहले क्या कि ये number line show कर दी, जो कि हमारी book के अंदर भी बनी हुई है, तो 0, 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, और ये minus 5, minus 10, minus 15, minus 20, minus 25, minus 30, तो ये 0 आगया, सियाचीन कितना है, 10 degree celsius, minus का, तो minus 10 degree celsius का है, यह रहा, यहाँ पे कहा हमने show कर दिया, सियाचीन, शिमला कितना है, 2, कौन सा minus का, तो minus 2 कहाँ पे आएगा, 0 और 5 के बीच में, 0 और minus 5 के बीच में, ये आगया हमारा शिमला, अब आगया हमने कर दिया, डेली, डेली कहाँ पे आएगा, 20 degree celsius, डेली कहा है, 20 degree celsius, तो 20 degree celsius, ये आगया, डेली, और next हमारा एहमदाबाद, एहमदाबाद कहाँ पे आए, 30 degree above, तो 30 degree above पे कहा आगया, एहमदाबाद, अब हमारा कहा बचा, श्री नगर, श्री नगर कहाँ पे है 5 degree celsius below तो यह हमारा क्या आगया minus 5 degree celsius okay i hope this is clear to you next हम करते है which is the cooling place cooling place कुन से siya chin siya chin क्यों है क्योंकि सबसे ज़्यादा कम temperature कहां पे है siya chin में ही है siya chin में क्योंकि दो quantity हम देखेंगे minus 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 तो minus की सबसे ज़्यादा value किसकी है 10 की है सबसे ज़्यादा थन कहां पे है siya chin में next हमारा which is the cooling place cooling place कुन से siya chin okay write the name of places where temperature 10 degree celsius जहां पर 10 degree celsius temperature है वो बताना है हमने sorry यह question में थोड़ी सी mistake है मतलब कि हमने 10 degree celsius से अबव बताना है कि जो temperatures are above 10 degree celsius तो above में क्या होगा एक को हमारा एहमदाबाद है और daily है कि एक temperature 30 degree celsius है एक temperature 20 degree celsius है next आता है हमारा in each of following pairs which number is to light of the other on the number line तो हमने मतलब कि बताना है कि right में किसके क्या आते है 2 और 9 2 और 9 में क्या होगा कि जो 9 का pair 2 और 9 दोनो positive quantities है प्लस के हैं दोनो तो right में कौन सा आएगा मतलब कि हम अगर number line बनाते हैं आपको यह number line से show करती हूँ कि जैसे हमने number line कोई भी दिखा देखती हूँ आपको जैसी यह ही है यह वाली तो number line हमारा जैसे हमने दिखाना है कि 2 और 9 तो 2 कहा है हमारा यह 2 है यह 9 है तो 9 कहां पे right में है तो क्या लिखेंगे answer इसका 9 is right on 2 आगे हमारा integer minus 3 minus 8 तो यह हमारा minus 3 है यह हमारा minus 3 यह हमारा minus 8 तो right में कौन सी quantity है minus 3 आगे है next है हमारा 0 और minus 1 तो right में कौन से हमारा 0 और minus 1 के 0 next हमारा minus 11 और 10 तो minus 11 और 10 में 10 हमारा इधर है और 11 minus का इधर आएगा तो कौन सा right होगा यह side होगा तो 10 आएगा minus 6 और 6 में कौन सा आएगा 6 और 1 और minus 100 में जो बड़ा होगा वही आजाएगा 1 next आते है कुछन हमारा write all the integers between the given pairs write them in increasing order 0 और minus 7 के बीच के points लिखने है increasing order में तो minus 6 minus 5 minus 4 minus 3 minus 2 minus 1 minus 4 से 4 तक जाना है तो क्या आएगा minus 3 minus 2 minus 1 0 1 2 3 minus 8 से minus 15 तक जाना है तो क्या करोगे minus 14 minus 13 minus 20 minus 11 minus 10 minus 9 increasing order का मतलब क्या होगा पहले छोटा फिर उससे बड़ा फिर उससे बड़ा फिर उससे बड़ा फिर सबसे बड़ा तो आपको पता ही मैंने बताया ही है कि minus 10 जो है minus 11 से बढ़ा है write for negative integers greater than 20 किसके minus 20 गे अब अगर मैं आपसे पूछती कि 20 से बड़े कौन होते है numbers में 20 से बड़े integers कौन से होते है आप बोलोगे कि 21, 22, 23, 24 ओके बट ये है negative integers तो negative integers में जो छोटा होगा वही बढ़ा होगा तो हम मैं मतले कि minus 20 के पीछे वाले numbers ले लेने है minus 19, minus 18, minus 17, minus 16, minus 15 write for integers less than minus 10 तो जो हमने less than लेने है तो आप अगर मैं पुछती है आपसे कि भी जो minus 10 से 10 से चोटे points बताओ 10 से चोटे points आप क्या बताओगे 9, 8, 7, 6, 5 बट ये minus 10 है तो जो minus 10 से चोटे होगे कौन कौन से होगे minus 11, minus 12, minus 13, minus 14 अब true false बताने है हमने कुछ minus 8 is true right of 10 on a number line minus 8 क्या number line minus 10 के number line में right आएगा true minus 100, minus 50 के right में आएगा पहले minus 50 आएगा फिर minus 100 आएगा तो right में कौन होगा minus 50 ये कह रहा है कि minus 100 होगा बट ये क्या होगा false smallest negative integer is minus 1 तो जो मतले कि smallest negative integer होता है वो minus 1 होता है ये पूछ रहा हमसे smallest negative integer तो हमारा क्या होता है जो सबसे बड़ा होता है वह हमारा smallest होता है negative में तो ये भी false minus 20 is greater than minus 25 तो अगर हम counting के हिसाब से लगाएं 25 26 से क्या होता है छोटा होता है बट ये minus क्या है दोनों quantity तो क्या होगा 25 जो होगा वो 26 से बढ़ा होगा बट ये क्या कह रहा है minus 26 बढ़ा है तो ये भी क्या गलत है तो ये थी हमारी 6.1 जो कि I hope कि this is clear to you आपको समझ में आई गई होगी तो next video में हम करेंगे 6.2 ये थी हमारी 6.1 Thank you